खो कर पाने का मजा ही कुछ और है, कि खो कर पाने का मजा ही कुछ और है और रो कर मुस्कुराने का मजा ही कुछ और है। हार तो जिंदगी का एक हिस्सा है मेरे दोस्त, पर हार के बाद जीतने का मजा ही कुछ और है। Hello friends, once again welcome back to my Mathsbrowser YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ेंगे रोमन number system के बारे में। जिस प्रकार से डेसिमल number system होता है उसी प्रकार से Roman number system होता है, बाइनरी number system होता है, ऑक्टल number system होता है और हेक्सा number system होता है। तो आज हम लोग सबसे पहले Roman number system के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि डेसिमल number system में तो हम लोग पढ़ते ही हैं। हम लोग पूरा मैथमेटिक्स जो पढ़ते हैं वो सारा का सारा डेसिमल number system में पढ़ते हैं। और इसको डेसिमल number system इसलिए कहते हैं कि टोटल दस अंक का प्रयोग हम लोग करते हैं, जीरो से लेकर के नौ तक का प्रयोग हम करते हैं पूरे मैथमेटिक्स में, है ना। इसीलिए इसको डेसिमल number system कहते हैं। जब हम आगे बाइनरी number system पढ़ेंगे तो बाइनरी number system का मतलब होता है द्विआधारी संख्या पद्धति। तो यहाँ पर केवल दो अंक का प्रयोग करके कुछ भी लिखना रहेगा और वो दो अंक रहेगा जीरो और वन। जैसे अगर आपको अट्ठानवे भी लिखना है तो आपको अट्ठानवे को जीरो और वन का प्रयोग करके केवल लिखना है। तो कैसे करेंगे, आगे जब हम लोग बाइनरी number system पढ़ेंगे वहां पर देखेंगे। तो आज हम लोग सबसे पहले Roman number system को पढ़ेंगे, फिर अगले एक ही वीडियो में हम लोग binary number system, octal number system और हेक्सा number system, इन तीनों को एक ही वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। और सभी को पढ़ने के बाद एक वीडियो और लेकर के आएंगे जिसमें देखेंगे कि किस प्रकार का क्वेश्चन इन सभी को लेकर के पूछा जाता है। हालांकि नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो इस प्रकार का रहता है, कोई नंबर लिखा हुआ है, अगर डेसिमल number system में लिखा हुआ है तो उसको चेंज करना रहता है बाइनरी number system में, कि अगर डेसिमल number system में ऐसे लिखें तो बाइनरी में कैसे लिखेंगे, या फिर बाइनरी में लिखा हुआ है तो उसको डेसिमल में चेंज करिए, बाइनरी में लिखा है तो ऑक्टल में चेंज करिए, ऑक्टल में लिखा हुआ है तो हेक्सा में चेंज करिए, है ना। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन यहाँ से आता है। तो सबसे पहले एक बार तीनों चारों के बारे में हम पढ़ेंगे, फिर क्वेश्चंस के ऊपर आएंगे, ठीक है। तो आज हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे Roman number system के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Roman number system में देखिए, आप लोग नॉर्मली जानते होंगे कि Roman number system में वन को आई लिखते हैं, फाइव को भी लिखते हैं, टेन को एक्स लिखते हैं। ये सब चीज आपको पहले से भी पता होगा, लेकिन जब बड़ा नंबर आ जाता है ना तब प्रॉब्लम होता है। जैसे हम बोले कि आप छह सौ निन्यानवे को रोमन में लिखिए, तब वहां पर प्रॉब्लम होगा। तो इसके लिए कुछ एक चीज है जो आपको याद ही रहना चाहिए। जैसे वन को आई लिखते हैं, फाइव को भी लिखते हैं, टेन को एक्स लिखते हैं, इसके बाद फिफ्टी को एल लिखते हैं, है ना, हंड्रेड को सी लिखते हैं। उसी प्रकार फाइव हंड्रेड को डी लिखते हैं और वन थाउजेंड को एम लिखते हैं। इतना चीज आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। और इसी का प्रयोग करके आप कुछ भी लिख सकते हैं, कितना बड़ा भी नंबर। अब लिखने में देखिए कंफ्यूजन और मिस्टेक कहाँ पर होता है, उस पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं। जब आप रोमन में लिखते हैं तो वन को लिखते हैं आई, टू को लिखते हैं डबल I, three को लिखते हैं ट्रिपल आई, तो फोर को फोर टाइम्स I क्यों नहीं लिखते हैं? अगर आप इस तरह से फोर लिखेंगे ये गलत हो जाएगा, है ना। उसी प्रकार से आप टेन को लिखते हैं एक्स, ट्वेंटी को लिखते हैं डबल एक्स, थर्टी को लिखते हैं ट्रिपल एक्स, तो फोर्टी को फोर टाइम्स एक्स क्यों नहीं लिखते हैं? ये क्यों गलत हो जाता है? तो कंफ्यूजन यहाँ पर होता है कि कहाँ पर किसको कितना बार रिपीट करना है। तो इसके बारे में हम अभी बात करेंगे, कहाँ पर कैसे रिपीट करेंगे। इसके पहले हम बता दें कि फोर को कैसे लिखेंगे। तो देखिए फोर को कैसे लिखेंगे, ये होता है फाइव, यहाँ पर देख सकते हैं फाइव को हम लोग भी कहते हैं। तो ये फाइव हुआ और फाइव के अगर इधर हम लिख दें वन तो पांच में से एक कम हो जाता है और ये इसका मतलब हो जाता है फोर। अगर अगर ये फाइव है और इसके राइट हैंड साइड में अगर वन लिख दें तो वैल्यू बढ़ जाता है, तो फाइव और वन क्या हो जाता है, सिक्स हो जाता है। तो फोर को इस तरह से लिखते हैं और सिक्स को इस तरह से लिखते हैं। उसी प्रकार से देखिए टेन को हम लोग लिखे एक्स, है ना। अब इस टेन के अगर लेफ्ट हैंड साइड में हम वन लिख दें तो दस में से एक कम हो जाता है और इसको नौ कहते हैं। आप जानते होंगे नौ को इस तरह से लिखते हैं। उसी प्रकार से ये आपका टेन हुआ और टेन के अगर राइट हैंड साइड में हम वन लिख दें तो ये आपका वैल्यू बढ़ जाता है और टेन और प्लस वन इलेवन हो जाता है, है ना। तो अगर राइट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू बढ़ जाता है और लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू घट जाता है। यहाँ तक ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इसमें से किसको कितना बार रिपीट कर सकते हैं। तो आपको दो पॉइंट याद रखना है, आई, एक्स, सी और एम। इन चारों को आप तीन बार से ज्यादा रिपीट नहीं कर सकते हैं। मैक्सिमम थ्री टाइम्स आप इसको रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो बचा आपका भी, एल और डी, भी, एल और डी, इन तीनों को आप कभी भी रिपीट नहीं करेंगे, नो रिपीट, है ना। तो भी, एल और डी को कभी भी रिपीट नहीं करना है और आई, एक्स, सी और एम, इन चारों को आप मैक्सिमम तीन बार रिपीट कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट को आपको याद रखना है। अब हम देखिए कुछ स्पेशल नंबर को लेते हैं। अगर आप समझ गए कि नंबर को रोमन में कैसे लिखेंगे तो कोई भी नंबर को आप रोमन में लिख सकते हैं और Roman number system का कॉन्सेप्ट आपका समाप्त हो जाएगा। तो हम कुछ नंबर्स को लेते हैं, जैसे ट्वेंटी, thirty, forty, sixty, seventy, eighty, ninety, two hundred, four hundred, six hundred और नाइन हंड्रेड। इन सभी को रोमन में कैसे लिखेंगे ये अगर आप समझ जाएंगे तो कोई भी नंबर को आप लिख सकते हैं। तो ट्वेंटी को देखिए कैसे लिखेंगे। टेन को हम लोग लिखते हैं एक्स, तो एक्स को हम क्या बोले कि मैक्सिमम तीन बार रिपीट कर सकते हैं, तो इसको जब दो बार लिख देंगे तो ये आपका ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं आई, एक्स, सी और एम, इन चारों को तीन बार रिपीट कर सकते हैं मैक्सिमम। तो थर्टी को कैसे लिखेंगे, तो इसको अगर आप तीन बार रिपीट कर देंगे तो ये आपका थर्टी हो जाएगा। अब देखिए फोर्टी को आप फोर टाइम्स नहीं लिख सकते हैं एक्स को, क्योंकि इसको मैक्सिमम तीन ही बार रिपीट कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा कि ये देखना है कि फोर्टी के आगे कोई नंबर ऐसा है जिसका रोमन आप जानते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं फिफ्टी का जानते हैं कि एल होता है, तो फोर्टी को लिखने के लिए क्या करेंगे, यहाँ देखिए एल लिखे तो एल का मतलब फिफ्टी हुआ। अब फिफ्टी के अगर इधर हम दस लिख दें तो फिफ्टी में से दस कम हो जाएगा और ये फोर्टी हो जाएगा। तो अगर इधर हम एक्स लिखें तो ये फिफ्टी हुआ और टेन कम हो जाएगा तो ये फोर्टी हो जाएगा। मतलब आप फोर्टी को इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखिए सिक्सटी को कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर देखिए एल का मतलब क्या हुआ, एल का मतलब हो गया फिफ्टी। अब अगर हम इस तरफ एक्स को लिख देते हैं राइट हैंड साइड में तो वैल्यू बढ़ जाएगा, है ना। तो ये फिफ्टी और टेन क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बताए थे कि अगर लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू घट जाता है और राइट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू बढ़ जाता है। उसी प्रकार से यहाँ भी ये आपका फिफ्टी हुआ और फिफ्टी के अगर इधर टेन लिख देंगे तो फोर्टी हो जाएगा और फिफ्टी के इस तरफ अगर टेन लिख देंगे तो ये आपका सिक्सटी हो जाएगा। तो ये फोर्टी और सिक्सटी हो गया। सेवेंटी को क्या करेंगे, उसी प्रकार से ये देखिए आपका फिफ्टी हो गया और फिफ्टी के बाद क्या लिखेंगे, ट्वेंटी लिख देंगे। और ट्वेंटी को कैसे लिखते हैं, तो ऐसे लिखते हैं। तो देखिए फिफ्टी के राइट हैंड साइड में ट्वेंटी लिखे तो फिफ्टी में ट्वेंटी बढ़ जाएगा और ये सेवेंटी हो जाएगा। अब देखिए एट्टी सेम लिख देंगे, ये फिफ्टी हुआ और ये थर्टी हो गया, है ना। तो इस तरह से क्या लिखेंगे, एट्टी को लिख देंगे। अब देखिए नाइन्टी को अगर आप इस तरह से लिखेंगे तो फिफ्टी लिखेंगे और फिर इसको चार बार लिखना पड़ेगा और चार बार नहीं लिखते हैं। तो अब क्या करना पड़ेगा कि नाइन्टी के बाद देखना है आपको कि आप नाइन्टी के तुरंत बाद कोई नंबर है जिसका रोमन आप जानते हैं, तो आप हंड्रेड का जानते हैं, हंड्रेड का मतलब सी होता है। तो क्या करेंगे, नाइन्टी को लिखने के लिए हंड्रेड लिखेंगे सी, तो ये हंड्रेड हो गया। अब इसमें से टेन को अगर लेफ्ट हैंड साइड में लिख दें तो टेन कम हो जाएगा हंड्रेड में और ये हो जाएगा नाइन्टी। अब यहीं पर देखिए अगर वन हंड्रेड टेन लिखना रहता तो सी लिखते हंड्रेड और इस तरफ अगर एक्स लिख देते तो हंड्रेड टेन हो जाता। आगे हम बहुत प्रकार का नंबर लेकर के आपको दिखाएंगे। अब देखिए टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड में क्या होगा, सी का मतलब होता है हंड्रेड और दो बार सी लिख देंगे तो टू हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि सी को भी हम लोग तीन बार मैक्सिमम रिपीट कर सकते हैं। अगर थ्री हंड्रेड लिखना है तो थ्री टाइम्स सी लिख देंगे, है ना।
अब देखिए चार सौ, अब चार सौ में चार बार सी नहीं लिख सकते हैं क्योंकि तीन ही बार रिपीट करना है, है ना। तो अब यहाँ फिर वही चीज को देखना है कि चार सौ के बाद आपको कोई नंबर आप जानते हैं जिसका रोमन आपको पता है, तो आप देखिए पाँच सौ का आपको पता है कि डी होता है, तो चार सौ को कैसे लिखेंगे, यहाँ पर डी लिखे और डी का मतलब पाँच सौ हो गया। अब पाँच सौ के लेफ्ट साइड में अगर हम सौ लिख दें तो पाँच सौ में सौ कम हो जाएगा और ये चार सौ आ जाएगा। तो सौ का मतलब क्या जानते हैं, सी होता है, तो सी को हम लेफ्ट हैंड साइड में लिख देंगे तो पाँच सौ में से सौ कम हो जाएगा और ये चार सौ हो जाएगा, तो चार सौ को सी डी लिख सकते हैं। अब देखिए छह सौ को लिखना है तो छह सौ को क्या करेंगे, पाँच सौ का मतलब आप जानते हैं कि डी होता है, ये पाँच सौ हो जाएगा। अब देखिए ये जो सी को हम अगर राइट हैंड साइड में लिख देंगे तो पाँच सौ में एक बढ़ जाएगा, सौ बढ़ जाएगा और ये छह सौ हो जाएगा, है ना। ये डी आपका पाँच सौ है तो इधर लिखें तो एक सौ कम हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, और इस तरफ लिखेंगे तो सौ बढ़ जाएगा और ये छह सौ हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से देखिए नौ सौ को क्या लिखेंगे, अगर नौ सौ को आप इस तरह से लिखे लिखेंगे, पाँच सौ के बाद अगर चार बार सी लिखेंगे तो गलत हो जाएगा क्योंकि चार बार सी को नहीं रिपीट करेंगे। तो आप क्या करेंगे कि नौ सौ के बाद आपको देखना है कि कोई नंबर है जिसका रोमन आप जानते हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि दस सौ का जानते हैं, हजार का एम होता है, तो नौ सौ का कैसे लिखेंगे, एम लिखे, एम का मतलब क्या हुआ, एक हजार हुआ, मतलब दस सौ, लेकिन यहाँ नौ सौ है तो एक सौ कम करना पड़ेगा, तो कम करने के लिए क्या करेंगे, इस तरफ लिखेंगे, तो इधर क्या लिख देंगे, हंड्रेड को, तो हंड्रेड का मतलब जानते हैं क्या होता है, सी होता है, तो अगर आप इधर सी लिख देंगे तो ये एक हजार में एक सौ कम हो जाएगा और ये नौ सौ हो जाएगा। अगर यहीं पर देखिए हमको इलेवन हंड्रेड लिखना रहता तब क्या करते, अब देखिए एम लिखे, एम का मतलब हजार हुआ, अब एक सौ इसको बढ़ाना है तो एक सौ को इधर लिखेंगे, तो ग्यारह सौ को आप ऐसे लिख सकते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक के चीजों को आप समझ गए होंगे। क्या क्या, सबसे पहला इतना चीज तो आपको याद ही कर लेना है, इसमें कुछ भी नहीं बोलना है क्यों हुआ, कैसे हुआ, कहाँ से हुआ, ठीक है, इतना आपको याद ही कर लेना है। इसके बाद दूसरा चीज क्या बोले कि इसमें से आई, एक्स, सी और एम इन चारों को केवल रिपीट कर सकते हैं, वो भी मैक्सिमम तीन बार, और भी एल और डी को रिपीट नहीं करना है कभी भी, है ना। और एक चीज और क्या कि अगर लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू घट जाता है और राइट हैंड साइड में लिखते हैं तो वैल्यू बढ़ जाता है। बस इतना सा चीज आपको जानना है और किसी भी नंबर को आप Roman number system में लिख सकते हैं। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ बड़ा बड़ा नंबर, जैसे अगर हम बोले कि छह सौ निन्यानवे को आप रोमन में कैसे लिखेंगे, तो अगर किसी नंबर को रोमन में लिखना है तो गलती नहीं हो इसके लिए पहले नंबर को आप डिटेल फॉर्म में लिख लीजिए। तो डिटेल में इसको कैसे लिखते हैं, पहले आप बचपन में लिखे होंगे, छह सौ निन्यानवे को लिखेंगे सिक्स हंड्रेड प्लस नाइन्टी और प्लस नाइन, ऐसा लिख सकते हैं आप इसको डिटेल में। आप क्या करेंगे, सिक्स हंड्रेड को पहले रोमन में लिखेंगे, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, सिक्स हंड्रेड को लिख सकते हैं, ये देखिए आपका हो जाएगा, ये फाइव हंड्रेड हो गया, डी का मतलब फाइव हंड्रेड और इधर हंड्रेड लिख दिए, तो फाइव हंड्रेड में राइट हैंड साइड में हंड्रेड लिखे तो ये आपका सिक्स हंड्रेड हो गया, ठीक है। और नाइन्टी, नाइन्टी को कैसे लिखते हैं, हंड्रेड माइनस टेन, तो हंड्रेड का मतलब देखिए होता है सी, और इसमें इस तरफ टेन लिखेंगे तो ये आपका हो जाएगा नाइन्टी, और नाइन को कैसे लिखते हैं, ऐसा, टेन में से एक कम हो जाता है, तो ये आपका हो जाएगा छः सौ निन्यानवे। और एग्जाम्पल लेते हैं, अगर इस तरह से लिखना हो, मान लेते हैं एट फिफ्टी सिक्स को लिखना है, तो पहले इसको डिटेल में लिखेंगे, इसको लिखेंगे एट हंड्रेड प्लस फिफ्टी और प्लस सिक्स, ये हो गया डिटेल में। आप क्या करेंगे, एट हंड्रेड को लिखेंगे, तो एट हंड्रेड को कैसे लिखेंगे आपका, देखिए ये हो गया फाइव हंड्रेड और टू हंड्रेड को इस तरफ, सॉरी थ्री हंड्रेड को इस तरफ लिख देंगे तो एट हंड्रेड हो जाएगा। तो थ्री हंड्रेड कैसा होता है, हंड्रेड का मतलब होता है सी सी सी, तो ये आपका थ्री हंड्रेड होगा, है ना। सी को तीन बार रिपीट कर सकते हैं, तो इसका मतलब हो गया एट हंड्रेड। फिफ्टी को कैसे लिखते हैं, तो आपको मालूम है फिफ्टी को सीधा एल लिख देते हैं, और सिक्स को कैसे लिखते हैं, तो फाइव और वन, तो ये आपका हो जाएगा आठ सौ छप्पन। और कुछ एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे लिखें सेवन ट्वेंटी एट, है ना। इसको रोमन में कैसे लिखेंगे, पहले डिटेल में लिखेंगे सेवन हंड्रेड प्लस ट्वेंटी और प्लस एट। अब सेवन हंड्रेड लिखना है तो five hundred plus two hundred, तो फाइव हंड्रेड का मतलब होता है डी, और टू हंड्रेड बढ़ाना है तो इस तरफ लिखना है, तो टू हंड्रेड का मतलब हंड्रेड और हंड्रेड, है ना, ये हो गया सेवन हंड्रेड और प्लस ट्वेंटी, ट्वेंटी का मतलब टेन हो जाएगा दो बार, है ना, और एट का आप जानते हैं कि फाइव और इधर थ्री लिख देंगे तो ये आपका हो जाएगा सात सौ अट्ठाईस। तो इस तरह से लिखेंगे तो कभी भी गलती नहीं होगा। पहले क्या करेंगे, डिटेल में लिख लेंगे, डायरेक्ट लिखने जाएंगे तो गलती होने का चांस रहेगा। और एग्जाम्पल लेते हैं, अगर नंबर रहे आ, इस तरह से रहे वन टू थ्री और जीरो, इसको रोमन में कैसे लिखेंगे, तो पहले इसको डिटेल फॉर्म में लिख लेते हैं। तो इसको लिख सकते हैं one thousand plus two hundred plus thirty, है ना। तो इसको आप आ, क्या करेंगे, थाउजेंड को मालूम है एम लिखते हैं, टू हंड्रेड को क्या लिखेंगे, सी सी डबल हंड्रेड, है ना, और प्लस थर्टी को मालूम है टेन टेन और टेन, ये हो गया थर्टी। तो ये टोटल मिलाकर के क्या हो जाएगा, बारह सौ तीस हो जाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि किसी भी नंबर को Roman number system में कैसे लिखेंगे ये आप समझ पाए होंगे। अब एक नंबर हम लिखते हैं एट सेवन थ्री, इस नंबर को रोमन में कैसे लिखेंगे इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखते हैं कि कितने लोग इसको सही लिख पाते हैं। एट सेवेंटी थ्री को रोमन में कैसे लिखेंगे ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। और अगले वीडियो में हम बात करेंगे binary number system, octal number system और हेक्सा नंबर सिस्टम के बारे में। तो आपका वीडियो मिस नहीं हो जाए इसके लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए।